तो हे गाइस व्हाट्स अप, ये मेरी पहली वीडियो है और welcome to my channel. Subscribe कर देना ज़रूर। मेरा नाम है न्यूक। आज का हमारा टॉपिक है बेसिक इन्फॉर्मेशन FL studio की, और हम शुरू करेंगे टॉप लेफ्ट कॉर्नर से कि क्या क्या होता है क्या क्या नहीं होता। और ये बिगिनर कोर्स है बिल्कुल भी, तो मैं एक पार्ट बना के डालता रहूँगा। अभी पार्ट 1 आएगा सबसे पहले, उसके बाद पार्ट 2, फिर 3, फिर 4, और ये सारी पार्ट में होगी पूरी बिगिनर जो कोर्स है। और किसी को भी कोई भी क्वेश्चन हो तो मेरे को कमेंट कर सकता है नीचे। और भी कोई टॉपिक मेरे को सजेस्ट करना हो जिस पे वीडियो बनानी हो तो आप बिल्कुल सजेस्ट करना, मैं उस पर बना दूंगा। नहीं तो फिर मेरे को जो लगेगा कि मेरे को इस पे बनानी चाहिए मैं फिर उसी टॉपिक पे बनाऊंगा, दूसरे को नहीं छेड़ूंगा मैं। चलो फिर हम FL studio का शुरू करते हैं टॉप लेफ्ट कॉर्नर से कि ये किस चीज़ के ऑप्शन है और इसमें क्या होता है। तो फाइल के अंदर बेसिकली फर्स्ट 3 जो ऑप्शंस हैं, फर्स्ट 2 प्रोजेक्ट के ऑप्शन है। यहाँ पे शायद आपके कुछ और आ रहा हो फर्स्ट ऑप्शन पे, क्योंकि ये मैंने अपने लिए कस्टम सेट कर रखा है तो इसलिए मेरा ये दिखा रहा है। आपका शायद वहाँ कुछ और आ रहा हो, लेकिन ये सिंपल एक टेम्पलेट है, एक प्रोजेक्ट है कि जब भी आप FL studio खोलो तो आप क्या चाहते हो कि आपका जो प्रोजेक्ट है वो ज़ीरो से स्टार्ट होना चाहिए या कोई ना कोई इफेक्ट लगा आपको मिलना चाहिए जिससे कि आप काम शुरू कर सको। वैसे कई लोग लगा के रखते हैं कि जब भी FL studio खोलें वो तो उनको यहाँ चैनल रैक के अंदर 4 इंस्ट्रूमेंट मिलने चाहिए, किसी को 5 मिलने चाहिए। वो भी हम चैनल रैक के बारे में एक अलग टॉपिक में, एक अलग वीडियो में डिटेल में बात करेंगे कि चैनल रैक क्या होता है, क्या करते हैं, क्या नहीं करता। और बेसिकली यहाँ से ही हम जो नॉर्मल मैं बता देता हूँ एक एग्जांपल के तौर पे कि बेसिकली यहीं पे हम कोई भी इंस्ट्रूमेंट लगाते हैं बजाने के लिए चैनल रैक में। और तो कई जने लगाते हैं कि जैसे अभी मैंने इस पर पियानो लगा दिया तो कई जने इसी टेम्पलेट को सेव कर लेंगे कि जब भी वो FL studio खोलें तो उनको यहीं पे एक पियानो लगा हुआ मिले। जैसे मैंने FL studio अगर अभी बंद कर दूं और मैं इसको वापस से अभी खोलूँगा तो मेरे को वो पियानो लगा नहीं मिलेगा, मेरे को वैसा टेम्पलेट मिलेगा जैसा मैंने उस पर एक अपना कस्टम सेट कर रखा है। और यहाँ से न्यू टेम्पलेट में से आप ऑप्शन चूज़ कर सकते हो कि आपका कौन सा टेम्पलेट चाहिए, और इनमें से भी आप अपना कस्टम चूज़ कर सकते हो कि आपको कौन सा चाहिए। जैसे अगर मैं ब्रेक बीट में जाऊँ, यहाँ पर ट्रैप वाला टेम्पलेट सिलेक्ट करूँ तो ये कुछ मुझको इंस्ट्रूमेंट और कुछ इफेक्ट लगा कर दे देगा जिससे कि मेरे को लगाने की ज़रूरत नहीं है। ये टेम्पलेट खुलेगा ही ऐसे, जैसे इसने यहाँ पर ड्रम्स लगा के मेरे को दे दिए।
ये बेस है सब, ये सिंथ है, ये वोकल है। और यहीं मिक्सर पे भी इसने हमको कुछ इफेक्ट लगा कर दे दिए हैं अपनी ही तरफ से। टेम्पलेट है बेसिकली एक रैप जोनर का। और ये मिक्सर क्या होता है ये भी हम एक अलग से टॉपिक में डिटेल में बात करेंगे एक अलग से वीडियो में। तो ऐसी ये टेम्पलेट है, आप इनमें से कोई भी चूज़ कर सकते हो। और इनमें से आपको चूज़ नहीं करना तो आप अपने लिए कोई सा भी नॉर्मल लगा सकते हो। और FL studio के अंदर ज़रूरी नहीं कि सिर्फ म्यूज़िक बनाने के लिए ये यूज़ होता है, काफ़ी और भी चीज़ों के लिए यूज़ होता है FL studio. जैसे कि अगर कोई परफॉर्मेंस चल रही है लाइव, या फिर कोई बैंड परफॉर्म कर रहा है, या कोई सिंगर परफॉर्म कर रहा है, या कोई डीजे परफॉर्म कर रहा है और उसको लाइव सुनाना है ऑडियंस को, माइक पे सुनाना है, या फिर उसको कुछ भी बजा कर दिखाना है, या फिर what ever it is, कोई भी चीज़ इंस्ट्रूमेंट होगी या वोकल हो गई, या फिर कोई भी प्री रिकॉर्ड भी अगर रखी हुई है कि अगर मैंने रिकॉर्ड भी करके चीज़ें रखी हुई हैं और वो मेरे को टाइम टू टाइम लोगों को लाइव सुनानी है, तो ये उस चीज़ के लिए भी टेम्पलेट्स हैं इसके अंदर जो काम में आते हैं, जिससे कि एक बंदा लाइव परफॉर्मेंस कर सकता है। और ये सब चीज़ें उस चीज़ के ही टेम्पलेट हैं, अलग अलग हैं, वो आप चेक कर सकते हो अलग अलग खोल के कि कौन से वाला आपको अच्छा लग रहा है, कौन सा वाला नहीं लग रहा, कौन से आपके टेस्ट को, आपके जोनर को कौन सा मैच कर रहा है, कौन सा नहीं कर रहा। यहाँ से फिर आप चेंज डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट कर सकते हो। जैसे मैंने आपको बताया ना कि ये वाला मैंने अपना डिफ़ॉल्ट लगा रखा है टेम्पलेट, कि मेरे को बिल्कुल ज़ीरो से स्टार्ट करना है, जब भी हर बार मेरे को कुछ भी काम स्टार्ट करना तो एकदम ज़ीरो से स्टार्ट करूँगा, तो ये मेरा डिफ़ॉल्ट है। आप इससे दूसरा कर सकते हो यहाँ से चेंज डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट करके। फिर यहाँ ओपन में हमको ऑप्शन मिल जाता है, ओपन का जो ऑप्शन है उससे आपका एक फोल्डर खुल जाएगा आपके FL studio का कह रहा हूँ, आपके एक PC laptop का ही एक फोल्डर खुल जाएगा जहाँ पे आपने कोई अपना प्रोजेक्ट सेव करके रखा होगा, और वो जो रीसेंट प्रोजेक्ट आपने सेव किया होगा जिस भी फोल्डर में, वो वाला फोल्डर खुल जाएगा इसमें। या फिर आप कोई और फोल्डर भी खोलकर उससे अपने निकाल सकते हो प्रोजेक्ट जहाँ पे भी आपने सेव किया, अपना प्रोजेक्ट खोल सकते हो। सेव से आपने अगर कोई भी प्रोजेक्ट पे काम किया है, जैसे कुछ भी काम किया आपने, कुछ भी मेलोडी बनाई है, कुछ भी किया है, कोई इफेक्ट लगाया है, कुछ एडिटिंग की है किसी की ऑडियो की, मिक्सिंग की है, मास्टरिंग की है, कुछ भी काम किया अगर आपने, तो आप यहाँ सेव से जाके उस प्रोजेक्ट को सेव कर सकते हो कुछ भी नाम देके। यहाँ पे तो अनटाइटल्ड इसका डिफ़ॉल्ट आ रहा है नाम, पर आप कुछ भी नाम देके उसको सेव कर सकते हो यहाँ से जाके।
अब वो जैसे हमने सेव करना था तो हमारा यहाँ पे सेव हो गया। और आप यहाँ से फोल्डर भी चूज़ कर सकते हो कि कौन सा फोल्डर में सेव करना है आपको, जैसे हमने ये कर दिया। नेक्स्ट आता है सेव एज। लाइक अगर हम किसी ऑडियो पे काम कर रहे हैं और उस ऑडियो के हमको दो वर्जन अच्छे लग रहे हैं, कि हमको किसी आर्टिस्ट का हम म्यूज़िक बना रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, हम अपना भी सॉन्ग अगर बना रहे हैं, तो हम अगर किसी भी प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं और हमको कन्फ्यूज़न है किसी चीज़ की कि इसके दो वर्जन अच्छे लग रहे हैं, एक अच्छा लग रहा है जिसके अंदर हमने कोई चीज़ अलग तरीके से एडिट कर रखी है, एक अच्छा लग रहा है जिसके अंदर हमने कुछ चीज़ अलग तरीके से एडिट कर रखी है, तो यहाँ सेव एज से आप अलग प्रोजेक्ट सेव कर सकते हो। कि जैसे मैं इसको रीनेम कर दिया, अब ये प्रोजेक्ट अनटाइटल्ड वाला तो हमारे पहले से सेव है ही है जिस पे हमने काम किया, अब ये अलग एक प्रोजेक्ट सेव हो जाएगा अनटाइटल्ड 2 के नाम से। अब दोनों अलग अलग सेव हैं, तो हम उसको भी खोल के देख सकते हैं कि उसमें हमने क्या काम किया, और उसको भी खोल के देख सकते हैं उसमें क्या काम किया। फिर हम लोगों से और अपने दोस्तों से या फिर क्लाइंट से जिसका भी हम प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं उससे उसकी राय ले सकते हैं कि देख मेरी तरफ से ये दो वर्जन है, तेरे को जो सा अच्छा लग रहा है बता। तो फिर उसके आगे फिर हम दूसरे वर्जन को डिलीट कर सकते हैं, रख भी सकते हैं, कोई इशू नहीं है। और ये सेव न्यू वर्जन बस थोड़ा काम ईजी कर देता है। जैसे सेव एज हमने यहाँ पे रीनेम कर दिया ना, तो सेव न्यू वर्जन में रीनेम का ऑप्शन नहीं मिलता हमको। सेव न्यू वर्जन से सीधा यही प्रोजेक्ट एक नए वर्जन में सेव हो जाएगा। अगर मैं आपको खोल के दिखाऊं तो ये देखो, ये नए उसके अंदर सेव हो गया। अगर मैं इन दोनों को ही डिलीट कर देता हूँ यहाँ से और एक अनटाइटल्ड वाला ही सेव कर दूँ यहाँ से सेव न्यू वर्जन, और खोल के दिखाऊँ आपको, तो ये देखो अनटाइटल्ड 2 के नाम से ये सेव न्यू वर्जन इसने कर दिया। ये हमको रीनेम का ऑप्शन नहीं देगा बेसिकली, बस ये उसका नया वर्जन सेव कर देगा उसी प्रोजेक्ट का। अगर हमको उसका नया वर्जन सेव करना है कि पुराने वाले पे जो एडिट किया वो ठीक है, अब नए वाले पे जो मैंने एडिट किया वो वाला अलग साउंड है, वो वाला अलग साउंड है, और मैं दोनों फिर कंफ्यूज हूँ, बेकार वो भी नहीं लग रहा, बेकार वो भी नहीं लग रहा, लेकिन मेरे को अलग से प्रोजेक्ट सेव करना है ताकि मैं दोनों को बाद में कंपेयर करके सुन सकूँ या फिर किसी और को सुना के उसकी राय ले सकूँ। तो सेव न्यू वर्जन यहाँ से हो जाता है अलग से, बस रीनेम का ऑप्शन नहीं मिलेगा, इस पर रीनेम का ऑप्शन मिल जाएगा। इंपोर्ट से बेसिकली मिडी फाइल्स आप इंपोर्ट कर सकते हो FL studio के अंदर। मिडी फाइल्स क्या होती हैं वो भी डिटेल में हम बाद में बात करेंगे, वो भी बहुत काम की होती है। यहाँ से आप मिडी फाइल्स इंपोर्ट कर सकते हो, ये यहाँ से आप एक्सपोर्ट कर सकते हो। जो भी आपने प्रोजेक्ट पे काम किया उसकी जो ऑडियो फाइल है उसको वेव में या MP3 में आप कर सकते हो यहाँ से एक्सपोर्ट, और ज़्यादातर यही चलती है हर जगह, वेव और MP3। बाकी OGG file, flag file और ये मिडी फाइल। मिडी फाइल भी काम आई जाती है पर ये दोनों इतनी काम आती नहीं है, और लेकिन फिर भी मैं इसके बारे में एक अलग से वीडियो के अंदर बात करूंगा। जब मैं मिडी फाइल की बात करूंगा तब इन दोनों की बात करूंगा अलग से एक टॉपिक पे जब मैं वीडियो बनाऊंगा मिडी तब, तो आप उसमें देख लेना।
अपलोड टू क्लाउड होता है कि आपने अगर क्लाउड पे अपनी आईडी बनाए रखी है, जैसे क्लाउड जहाँ पे हम डाटा स्टोर करते हैं, आप सबको पता ही होगा, जैसे गूगल ड्राइव होता है गूगल का, जहाँ पे हम डाटा स्टोर करते हैं, वैसे क्लाउड भी होता है। तो वहाँ पे हम अपलोड कर सकते हैं अपनी चीज़ों को ताकि वो सेव रहें। ऑल प्लेलिस्ट ट्रैक होता है कि ये जो हमारा प्लेलिस्ट है जहाँ पे हमने ये एक ट्रैक लगा दिया एक तरीके से, जो ब्लैंक लगाए हैं मैंने इनको एक तरीके से आप ऑडियो फाइल समझो कि ये सब हमने ट्रैक लगा रखे हैं ना। तो यहाँ एक्सपोर्ट से ऑल प्लेलिस्ट ट्रैक मतलब ये सब अलग अलग ट्रैक ये यहाँ पे हम सेव कर सकते हैं किसी भी फोल्डर के अंदर, रेंडर कर सकते हैं, उसको एक्सपोर्ट कर सकते हैं। वीडियो फाइल से होगा ये कि आप अपनी वीडियो बना सकते हो ऑडियो की। और FL studio हमको ये भी ऑप्शन दे देता है, इतने सारे विजुअल्स दे देता है ताकि हम कोई एक वीडियो भी बना सकें, ताकि हम कहीं पे यूट्यूब वगैरह पे डाल सकें अपनी ऑडियो को। और अगर किसी को वीडियो के बारे में भी और ज़्यादा सीखना हो या फिर पूछना हो कि कैसे बनानी है और फिर एकदम डिटेल में, तो फिर भी मेरे को बता देना, मैं अलग से उसके ऊपर वीडियो बना दूंगा। जिप्ड लूप पैकेज में ये हो जाता है कि अगर हमने अपना म्यूज़िक बना लिया, अब जो जो बंदा म्यूज़िक बनाता है उसको पता होता है कि मिक्सिंग एक अलग चीज़ होती है म्यूज़िक बनाने से अलग, अरेंजमेंट अलग होती है, रिकॉर्डिंग अलग होती है, मास्टरिंग अलग होती है। ये सब चीज़ें एक पार्ट है पूरे प्रोसेस का। तो अगर आप चाहते हो कि आपने कुछ भी इन चारों पांचों चीज़ों में से कुछ भी काम किया अपने प्रोजेक्ट पे और आप उसको किसी को भेजना चाहते हो, तो फिर ये आपके काम आता है जिप लूप पैकेज। आप अपने पूरे प्रोजेक्ट का एक जिप्ड फोल्डर बनाते हो, यहाँ से एक्सपोर्ट करके ये पूरा यहाँ पे एक एक्सपोर्ट कर देगा फोल्डर। बस आपको वो जिप फोल्डर किसी ना किसी को भेजना है, किसी को भी भेजना है जिसके साथ आपको आगे काम करना है, आप चाहते हो कि वो बंदा इस प्रोजेक्ट पे आगे काम करे, तो यहाँ से आप जिप फोल्डर बना के भेज सकते हो अपने आर्टिस्ट को, क्लाइंट को, या फिर किसी भी मास्टरिंग इंजीनियर को भेज सकते हो कि आप बाकी का आगे काम कर दो, मैंने इतना काम कर दिया जितना मेरा काम था। आगे प्रोजेक्ट बोनस, इसके अंदर बेसिकली ये होता है कि जो भी हमने प्रोजेक्ट पे काम किया है, ये हमारा मिक्सर खुल गया। मिक्सर क्या होता है वो भी अगेन हम एक अलग से वीडियो में बात करेंगे डिटेल में, ये क्या होता है मिक्सर, कौन सी चीज़ क्या काम करती है क्या नहीं करती। तो यहाँ पे जो भी हमने इफ़ेक्ट वगैरह लगा रखे हैं ना, यहाँ पे ये हमको ऑप्शन दे रखे हैं 10 10 इफेक्ट के, फिर इस चैनल पे भी 10 इफेक्ट के, ऐसे बथेरे चैनल उन्होंने दे रखे हैं हमको, कम से कम 125 चैनल दे रखे हैं इन्होंने। इन सब पे अलग अलग इंस्ट्रूमेंट वगैरह डलते हैं जितने हमको बजाना चाहे, चाहे हम एक गाने में 5 बजाएं चाहे 10 बजाएं, तो सब पे अलग अलग इफेक्ट डलते हैं, सब पे अलग अलग, सब सारे अलग अलग साउंड को अलग अलग तरीके से ट्रीट किया जाता है। फिर जो भी होता है उन सबको यहाँ से हम अपने इफ़ेक्ट को प्रोजेक्ट बोनस के रूप में सेव कर सकते हैं कि हमने जो जो इफेक्ट लगाए, जो जो सब कुछ है, ETC ETC फलान ढिमकाना, सब यहाँ से सेव हो जाएगा। प्रोजेक्ट डाटा फाइल्स ये होता है कि जैसे कि मेरे को ये जो मेरा जैसे एक प्रोजेक्ट है, इसकी मेरे को ये जो फाइल्स हैं वो मुझको सेव करनी है। फाइल सेव करने का मतलब ये वाली फाइल्स नहीं, जो मैंने यहाँ इंस्ट्रूमेंट बजा रखे हैं उनकी फाइल्स, जो भी ये मैंने इंस्ट्रूमेंट बजा रखे हैं, लाइक मैं आपको अगर सुनाऊँ तो इनकी जो ये वाली फाइल्स है ना, ऑडियो फाइल्स है जो इनके वन शॉट है, ये बेसिकली उसको यहाँ पे सेव कर देगा। अगर मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ, अब जैसे मैं आपको दिखाऊं कि मेरा ये म्यूज़िक वाला फोल्डर खाली है, अब मैं यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ म्यूज़िक, ओके करते के साथ ही इस प्रोजेक्ट की जो भी फाइल्स हैं वो सारी यहाँ पे सेव हो गई, सारी की सारी। तो प्रोजेक्ट डाटा फाइल्स बेसिकली यही करता है। जो जो आपने साउंड सिलेक्ट कर रखा है अपनी बीट को बनाने के लिए, उसकी फाइल्स वो सेव कर देगा, प्लगइन्स को छोड़ के। लाइक ये साउंड मैंने सिलेक्ट किया, ये प्लगइन नहीं है, ये साउंड सिलेक्ट किया लेकिन ये प्लगइन्स के अंदर बच रहा, तो प्लगइन्स वालों को छोड़ के ये दूसरों को सेव कर देगा। यहाँ पे हमारे रिसेंट प्रोजेक्ट्स में कम से कम हमारे जो रिसेंट जिन प्रोजेक्ट पे हमने काम किया होता है ना, 10 प्रोजेक्ट ये हमको दिखाता है जिन पे हमने काम किया होता है रिसेंटली 10। तो इनमें से हम कोई सा भी चूज़ करके खोल सकते हैं जिस पे हमको काम करना हो। जब भी हम FL studio खोलते हैं, हमारा कोई कस्टम टेम्पलेट खुलता है, तो यहाँ पे फाइल पे गए, कोई सा भी रिसेंट प्रोजेक्ट खोल लिया जिस पे हमको काम करना हो कि चलो इस पे काम कंटिन्यू करते हैं या रिज्यूम करते हैं अपना काम, कुछ भी। ये रिवर्ट टू लास्ट बैकअप हो जाता है हमारा ऑप्शन ये कि जिस भी प्रोजेक्ट पे हमने लास्ट काम किया होगा ना, कि FL studio बंद करने से पहले या अपना ब्रेक लेने से पहले हमने प्रोजेक्ट अपना सेव किया, तो जिस प्रोजेक्ट पे भी हमने लास्ट काम किया होगा ये उस प्रोजेक्ट को खोल देगा। जैसे कि अगर मैंने इसको बंद किया प्रोजेक्ट को और लास्ट जिस प्रोजेक्ट पे मैंने काम किया था इसने वो खोल के दे दिया। जैसे मैंने आपको अभी अपना एक अनटाइटल्ड सेव करके दिखाया था टेम्पलेट, तो इसने वही मेरे को अनटाइटल्ड खोल के दे दिया प्रोजेक्ट।
जिस पे मैंने लास्ट काम किया था। अगर मैं किसी और प्रोजेक्ट पे काम करूँगा उसका कुछ और नाम होगा तो ये मेरे को वो खोल के दे देगा जिस पे भी मैंने लास्ट काम किया था। तो ये बेसिकली ऑप्शन इसी चीज़ के लिए, यहाँ से आप एग्जिट कर सकते हो FL studio से। तो ये ऑप्शन सारे हो गए हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। ये है एडिट। इसके अंदर बेसिकली आप कॉपी पेस्ट कंट्रोल यही वाले ऑप्शन इसमें शो करता है एडिट में, और कुछ शो नहीं करता। अगर मैं यहाँ से कुछ काम वाम करूँ इस पर तो ये एडिट के अंदर कट कॉपी यही सब दिखा दे, जो बेसिक चीज़ होती है वो। तो अब ऐड पे चलते हैं अपन। ये सारे हमारे इंस्ट्रूमेंट है, सबका अलग अलग काम है, सारी अलग अलग चीज़ों में हमारे काम आते हैं। जैसे कि मैंने एक पियानो ये खोल लिया, अगर मैं आपको सुना दूँ तो अगर इसकी जगह मेरे को कोई और चाहिए इंस्ट्रूमेंट तो ये सारे इंस्ट्रूमेंट ही हैं, हम खोल सकते हैं। ऐड पे जाके ये सारे इंस्ट्रूमेंट आप ट्राई कर सकते हैं वैसे खुद भी। यहाँ से बेस खोल लेते हैं। हेडफोन लगा के सुनोगे ना आपको एकदम डिटेल में पता चलेगा कि यहाँ क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। तो ऐड से बेसिकली होता है इंस्ट्रूमेंट है यहाँ पे, ये सब अलग अलग चीज़ के इंस्ट्रूमेंट्स हैं जो कि काम आते हैं। इनमें से कुछ इफ़ेक्ट भी हैं, ऐसा नहीं है कि सारे इंस्ट्रूमेंट्स ही हैं, सारे आप अलग अलग चीज़ बजा सकते हो, कुछ इफ़ेक्ट भी हैं। और यहाँ पे भी ये इन्होंने इफ़ेक्ट दे रखे हैं, जो अलग से भी एक ऑप्शन इन्होंने इफ़ेक्ट का दे रखा है। ये सब भी इनमें से कई सारे FL studio के साथ हमको मिलते हैं, सेम यही इस प्लगइन्स के साथ भी है, ये प्लगइन्स के साथ भी है सेम यही चीज़। प्लगइन्स इंस्ट्रूमेंट ही होते हैं बेसिकली, कुछ FL studio के साथ मिलते हैं, कुछ हमको थर्ड पार्टी इंस्टॉल करने पड़ते हैं हमारी ज़रूरतों के हिसाब से, जो या फिर हमको पसंद हो या जो हमारे वर्क फ्लो को सूट करते हो। तो ये सारे प्लगइन्स हैं। जैसे मैंने एक मिडी आउट का खोल लिया है, जैसे मैंने एक पियानो का भी खोला था। तो ये सारे प्लगइन्स हैं, कौन सा क्या काम करता है क्या नहीं करता आप मेरे को पूछ सकते हो, मैं आपको बिल्कुल अलग एक वीडियो में बता दूंगा सबका ही डिटेल में। पर यहाँ से हम एक प्लगइन्स खोल सकते हैं अपने, जो भी हमको यहाँ चाहिए हो। ऐसे इसका एक और भी तरीका, इस पर सिंपली आप राइट क्लिक करके यहाँ से भी इंसर्ट पे करके आप कोई सा भी प्लगइन खोल सकते हो। ज़्यादातर मैं यही यूज़ करता हूँ, बाकियों का पता नहीं। कि इंसर्ट पे गए और रिप्लेस से तो आपको वही चीज़ रिप्लेस कर देगा ये। तो ये सारे प्लगइन्स हो गए जो कि हम यूज़ करते हैं म्यूज़िक बजाने के लिए, बनाने के लिए। ये कैटेगरीज जो आपको दिखा रहे हैं ना, जैसे इसके ऊपर ये, इसके ऊपर लिखा हुआ है कंट्रोलर, इसके ऊपर लिखा हुआ है ड्रम, तो ये कैटेगरीज। अगर मैं इसको सिंपल कर दूंगा यहाँ से तो ये सारे सिंपल हो गए, इनकी कैटेगरी हट गई। अगर मैं ट्री बना दूंगा इनका तो फिर ये जो कैटेगरीज थी ये उनके हिसाब से यूँ करके खुलेंगे। तो सब अपने अपने तरीके से रखते हैं, जिसको जैसा पसंद है। मुझको ऐसे पसंद है तो फिर मैंने ऐसे कैटेगरीज के हिसाब से रखा हुआ है। यहाँ से हम इफेक्ट खोल सकते हैं। ये सारे अलग अलग इफेक्ट हैं जो कि हम अपने साउंड पे अप्लाई करते हैं कि कौन सी आवाज़ कितनी गूंजनी चाहिए, कौन सी वाली आवाज़ का कितना हिस्सा बजना चाहिए, कौन सी फ्रीक्वेंसी सुनाई देनी चाहिए, कौन सी नहीं देनी चाहिए, ये सब यही इफेक्ट से ही होता है। ऑटो ट्यून वगैरह भी आजकल काफ़ी चल रहा है, तो वो भी यही इफेक्ट ही है, वो भी एक तरीके का। तो बेसिकली ये सब कुछ इफेक्ट से होता है। यहाँ से ये सारे अलग अलग इफेक्ट हैं। और प्लगइन्स के बारे में, इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में और इफेक्ट के बारे में काफ़ी सारी आगे वीडियोस आने वाली है, मैं डिटेल में बनाऊंगा एकदम। और आपको भी कुछ पूछना हो तो आप मेरे को रिक्वेस्ट, आप भी मेरे को कमेंट कर सकते हैं, मैं कमेंट में वो चीज़ हाईलाइट करके अपनी वीडियो के अंदर बता दूंगा। यहाँ से व्यू प्लगइन पिकर है, ये प्लगइन्स ये हो गए, यहाँ से इफेक्ट हो गई, ये है व्यू प्लगइन पिकर। इसको अगर आप क्लिक करते हो, आप F8 दबाते हो तो हमारी स्क्रीन एक प्लगइन्स खुल जाएंगे ये सारे। तो हमको वहाँ से जाके सिलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है जहाँ से मैंने अभी आपको बताया था। यहाँ से ये सारे प्लगइन्स में जो अलग अलग तरीके के इंस्ट्रूमेंट के प्लगइन्स हैं और ये सारे प्लगइन्स में जो इफेक्ट के प्लगइन्स हैं, इन सब में से हमको फिर सिलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। अगर हमको यहाँ से सिलेक्ट नहीं करना, यहाँ इफेक्ट में से सिलेक्ट नहीं करना, तो ये F8 से खुल जाएगा, या यहाँ से खोल लो, फिर आप यहीं से कोई भी ड्रैग एंड ड्रॉप यूँ करके कर सकते हो। जैसे एक मैंने लिमिटर ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया। यहाँ से ब्राउज प्लगइन डाटाबेस का मतलब ये है कि ये आप यहाँ पे अपना ब्राउज़ कर सकते हो। वैसे तो ये आप डायरेक्टली यहाँ से भी खोल ही सकते हो ऑप्शंस में से डायरेक्ट, पर इन्होंने कई कई फंक्शंस कई कई जगह पे दे रखे हैं, जिसकी जैसी सहूलियत होती है, जिस बंदे को जैसे यूज़ करना पसंद है वो वैसे यूज़ कर लेता है। पर इन्होंने एक एक ऑप्शन 3-3 4-4 जगह पे दे रखा है ताकि सब अपने हिसाब से FL studio को यूज़ कर सकें। और FL studio में एक ही चीज़ 10-10 जगह पे है, अलग अलग तरीके से सब बंदे यूज़ करते हैं, जिसको जैसा अच्छा लगता है। ये भी सेम वही चीज़ है, ब्राउज ऑल इंस्टॉल्ड प्लगइन्स, जो भी आपने प्लगइन्स थर्ड पार्टी के इंस्टॉल किए हैं जो FL studio के साथ नहीं मिलते, वो यहाँ पे हमको ये दिखा देता है प्लगइन में। अगर मैं यहाँ से खोलूँ तो ये प्लगइन डाटाबेस यहाँ से ये खुल गया। और सेम चीज़ अगर मैं यहाँ से ये करूँ ब्राउज ऑल इंस्टॉल्ड प्लगइन्स, तो इसने फिर ये इंस्टॉल्ड वाले दिखा दिए। यहाँ से ब्राउज प्रीसेट्स हो, है ये। तो इसने यहाँ पे हमको डाटाबेस के अंदर ही हमारे ये प्रीसेट्स का ऑप्शन खोल दिया। और प्रीसेट क्या होते हैं अगर मैं आपको बताऊं, प्रीसेट वैसे ज़्यादा बड़ी चीज़ नहीं है, तो मैं इस वीडियो के अंदर ही बताता हूँ, कोई उसके लिए अलग से मेरे को बनाने की वैसे ज़रूरत है नहीं। तो जैसे मैं एक VST plugin खोल लेता हूँ पियानो का, तो अगर इसी पे मैं रिवर्ब लगाऊँ, ये FL studio का ही प्लगइन है, FL studio के साथ ही आता है और इसी का ये प्रीसेट है। पर जैसे मैंने इसको छेड़ा, इसको छेड़ दिया, अपने जैसा मुझको इफेक्ट चाहिए उसके मुताबिक मैंने ये कस्टम सेटिंग्स कर ली, इसकी कस्टम अपना बना लिया। तो इसी को प्रीसेट एग्जाम्पल, अब यहाँ पे मुझको मेरा प्रीसेट मिल जाएगा, ये रहा जो मैंने खुद अपना कस्टम बनाया। यहाँ से हम अपनी जो भी प्लगइन्स हैं हमारे जो FL studio के अंदर हमको मिलते हैं, बाई चांस किसी में कोई एरर आ गया या FL studio हमने दोबारा इंस्टॉल किया या कुछ भी हमने एरर अपना रिजॉल्व किया है, या फिर हमने कोई बाहर से प्लगइन इंस्टॉल करवाया, थर्ड पार्टी प्लगइन इंस्टॉल किया कोई अलग से ख़रीद के या फिर कोई अलग से कुछ भी, तो हम उन प्लगइन लिस्ट को यहाँ से स्कैन करके शो करवा सकते हैं अपने FL studio के अंदर। कभी कभार हम कुछ FL studio पे काम करें, हमने कोई प्लगइन इंस्टॉल कर दिया तो वो उस टाइम पे यहाँ पे नहीं दिखाता, हमको स्कैन करना पड़ता है उस प्लगइन को, तो वो यहाँ से होता है रिफ्रेश प्लगइन लिस्ट से। यहाँ से हम अपने मैनेज कर सकते हैं प्लगइन्स को कि कौन सा हमको रखना है कौन सा नहीं रखना, FL studio के अंदर कौन सा शो होना चाहिए और कौन सा शो नहीं होना चाहिए। यहाँ से डिलीट नहीं होता कुछ भी, बस आप शो करा सकते हो। जिन जिन पे स्टार लगा हुआ है ये सब मैंने हाईलाइट कर रखे हैं, इनमें से ज़्यादातर मैंने अलग से इंस्टॉल किए हैं, FL studio के साथ नहीं मिलता जो। और यहाँ पे आप अपने फोल्डर लगा सकते हो जिसके अंदर भी आपने अपना प्लगइन को इंस्टॉल किया हो। मैंने अलग फोल्डर में इंस्टॉल किए हैं, पर FL studio और या कोई भी प्लगइन दुनिया का अपने आप उसी फोल्डर में इंस्टॉल होता है लोकल डिस्क सी में, जहाँ पे उसको पता है कि FL studio या FL studio के अलावा भी आप कोई और अगर सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हो म्यूज़िक बनाने के लिए, आपकी काम के लिए, ज़रूरत के लिए, तो वो अपने आप उसी फोल्डर में इंस्टॉल होता है। सारे प्लगइन्स उसी तरीके से काम करते हैं, उसी फोल्डर में अपने आप डिफ़ॉल्ट उनकी सेटिंग्स होती है कि उसी फोल्डर में वो इंस्टॉल होंगे। वो तो मैंने बस दूसरे फोल्डर में कर रखे हैं।
क्योंकि मेरे को स्पेस बचाना था अपने लोकल डिस्क सी का, तो मैंने लोकल डिस्क डी में भी कुछ कर रखे हैं इंस्टॉल। तो हमारे मैनेज प्लगइन हो गया, रिफ्रेश प्लगइन लिस्ट हो गया, हमारा हो गया automation for last tweaked parameter. अब ऑटोमेशन के भी काफ़ी सारे काम है, ऑटोमेशन क्या होती है क्या नहीं होती उसके लिए भी एक अलग से वीडियो बनाएंगे, पर मैं एक आपको छोटा सा उदाहरण दे देता हूँ कि ऑटोमेशन क्या होती है क्या नहीं होती।
तो ये automation for last tweaked parameter basically ये है कि जैसे अभी लास्ट मैंने इसको छेड़ा था या इसको छेड़ा था, तो ये जिस भी नोब को लास्ट मैंने छेड़ा है ना, चाहे वो ये हो चाहे ये हो, चाहे वो ये वॉल्यूम का हो, कोई सा भी हो, लास्ट जिसको भी मैंने छेड़ा ना, ये उसका हमको ऑटोमेशन एक बनाकर दे देगा।
यहाँ से पैटर्न है, हम पैटर्न बना सकते हैं न्यू कोई सा भी, फिर उस पैटर्न को यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं कि हमने कौन सा पैटर्न बनाया। जैसे अगर इस पैटर्न पे मैंने ये चीज़ बजा रखी है तो फिर अगले पैटर्न पे मैं अलग चीज़ बजाऊंगा, कि एक पे पियानो बजा लिया, एक पे गिटार बजा लिया, फिर उन सबको अलग अलग इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ से भी निकाल सकते हो आप, यहाँ से भी निकाल सकते हो। ये सारे पैटर्न, ये दोनों पैटर्न यहाँ पे आ गए। जैसे मैं FL Studio 20.7 use करता हूँ, तो FL Studio 20.7 में ये वाला फंक्शन है, क्या यहाँ पे भी है। बाकी अगर आप पुराना यूज़ कर रहे हो FL Studio तो कई फंक्शंस अलग हो सकते हैं। बाकी FL Studio 20.7 से जो ऊपर के वर्जन जितने भी बंदे इस्तेमाल कर रहे हैं इस वक्त, चाहे उन्होंने कहीं से ख़रीदा है, चाहे कहीं से क्रैक लिया है, या किसी पे अगर नहीं है कोई ट्रायल वर्जन यूज़ कर रहा है तो भी मेरे को कॉन्टैक्ट आप करके व्हाट्सअप कर सकते हो मेरे को। मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में अपना व्हाट्सअप दे दूँगा, तो कॉन्टैक्ट करके आप मेरे से ले सकते हो बेझिझक, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कोई भी प्लगइन, कोई भी इंस्ट्रूमेंट व्हाटएवर आप ले सकते हो मेरे से व्हाट्सअप मेरे को करके। तो पैटर्न का हो गया, ये हो गया। तो आज हमने बेसिकली देखा फाइल के अंदर कौन से ऑप्शन है, कौन सा ऑप्शन क्या करता है, एडिट के अंदर कौन से ऑप्शन है, कौन सा ऑप्शन क्या करता है, और ऐड के अंदर कौन से ऑप्शन है और कौन सा ऑप्शन क्या करता है। बाकी हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर देखेंगे, इसका ही पार्ट 2 बनाऊंगा मैं। तो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे पैटर्न्स के अंदर कौन सा ऑप्शन क्या करता है, किस लिए होता है, व्यू के अंदर कौन सा ऑप्शन क्या करता है, किस लिए होता है, ऑप्शंस के अंदर कौन सा ऑप्शन क्या होता है और किस लिए क्या करता है, और वैसे ही टूल्स के अंदर कौन सा ऑप्शन किस लिए काम आता है, क्या होता है क्या नहीं। फिर आगे हम धीरे धीरे बढ़ेंगे वैसे ही। तो thank you very much पूरी वीडियो देखने के लिए। सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, मेरी फर्स्ट वीडियो है ये। और कोई कन्फ्यूजन हो, कुछ भी पूछना हो तो कमेंट करके आप पूछ सकते हो। बाकी डिस्क्रिप्शन में मैं व्हाट्सअप तो दूंगा ही अपना, तो आप मेरे को डायरेक्टली भी पूछ सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। Thank you very much.